Hi friends, welcome to the desk, Deva English Sospokan class. Friends, मैं आपको आज पढ़ाने जा रहा हूँ, use of the sim and suggest. Suggest, suggest मतलब suggestion देना होता है, salah देना होता है, और sim मतलब लगता है, ऐसा होगा. Means, यहां पर हम दोनों का अर्थ लगता है के लिए हम बताएंगे, कि sim का इस्तमाल हम किस तरह के sentences के लिए हम करते हैं, और suggest का इस्तमाल हम किस तरह के sentences के लिए करते हैं. Friends, sim और suggest दोनों अलग अलग चीज़े हैं, पर हिंदी में सुनने में एक ही जैसा लगता है, लगता है, मतलब लगता है, it seems. और तुम्हारे बात करने का तरीके से लगता है, तो यूर, वेव वे वफ टॉकिंग सजेस्ट, हम ऐसा बोलते हैं, तो हम अच्छी तरह साम एक एक कर के विषतार साम समझेंगे, कि सजेश्ट का इस्तमाल हम कैसे करते हैं, और sim का इस्तमाल हम किस तरह के sentence के लिए करते हैं तो let's start the class of the day Friends, sim and suggest यहाँ पर दो तरह के sentences मैंने लिखे हैं चार उपर है चार नीचे है यह दोनों अलग अलग हैं यह उपर वाला suggest है और नीचे वाला sim है बट यहाँ पर आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा कि suggest का इस्तमाल हम करते हैं लगता-लगती के लिए औरוב sim का इस्तमाल हम करते हैं लगता-लगती के लिए किस तरह के sentence आते हैं तो चलिए शुरू करते हैं कि तुम्हारी फालतु बातों से लगता है कि तुम पागल हो means तुमारी मतलब जो तुमारा बात करने का तरीका है उससे ऐसा लगता है कि तुम कोई पागल हो तो हम इसको इंग्लिश में किसे बनाएंगे तो इसके लिए हम suggest का इस्तमाल करेंगे Your nonsense Your nonsense suggests that you are met दूसरा है उसके बात करने के तरीके से लगता है वो अमीर है means the way of his talking suggests that he is a rich ठीक है फ्रेंट्स suggests का इस्तमाल हम इस तरीके से करते हैं means जैसे बताएथे ना उसके बात करने के तरीके से लगता है अगर हम इसी को ऐसा बोलते कि लगता है कि वो अमीर है अमीर है तो आपर हम बोलते है It seems that he is rich ठीक है फ्रेंट्स समझ बारा ना आपको अब यह अगला संटेंस है उसके चलने के तरीके से लगता है कि वो लंगड़ा है The way of his walking suggests that he is a lamb फ्रेंट्स उसकी आवाज से लगा मानू मैं उससे पहले ही मिल चुका हूँ उसकी आवाज से लगा मतलब His voice suggested that यहाँ पर that नहीं लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर मानू है तो मानू के लिए हम as if का इस्तेमाल करते हैं तो His voice suggested as if I have already met him फिर से His voice suggested as if I have already met him तो अब यह चार सेंटेंस हो गया है जिसको मैंने suggest लगा कर बनाया आपको बताया अब यह चार सेंटेंस है लगता है कि आज बारिश होगी लगता है डिरेक्ट लगता है से शुरू हो यह sentence तो वहाँ पर हम sim का इस्तेमाल करते हैं इसको मैं बनाये किसे लगता है कि आज बारिश होगी इसा लगता है कि तुम इस शहर में नए हो ऐसा लगता है कि तुम इस शहर में नए हो city, okay friends? अगर इसको हम ऐसा बोलेंगे कि तुम इस शहर में नए लगते हो तो वो हम उस तरह के sentence हम अब अलग तरह के से बोलेंगे अगर हम लगता है से शुरू कर रहे हैं तो it seems करकर बनाएंगे अगर हम ऐसा बोलेंगे इसको कि तुम इस शहर में नहीं लगते हो, तो you seem to be new here in the city, ऐसा बो लेंगा, ओके फ्रेंट्स, अभी अगला संटेंस है, लगता है कि वो तुम्हें मारेगा, तो it seems that he will beat you, ओके फ्रेंट्स, अभी लास्ट संटेंस है, ऐसा लगता है कि वो नहाता नहीं है, मतलब, अगर हम दो तरीकी से स्काम पोल सकते हैं, कि उसको देख के लगता है, या उसके हालत से लगता है, कि वो नहाता नहीं है, लेकिन यहापर हमने लिखा है, कि ऐसा लगता है, कि वो नहाता नहीं है, तो it seems that he doesn't take bath, अगर इसी संटेंस को हम ऐसा बोलते हैं, कि उसकी हालत से लगता है, कि वो नहाता नहीं है, तो his condition suggests that he doesn't take bath, ओके फ्रेंट्स, तो उमीद करता हूँ कि आपको यह समझ में अच्छी तरह से आगया होगा, कि suggest और sim के इस्तमाल हम कहां कहां और किस तरह के संटेंस के लिए करते हैं, ओके फ्रेंट्स, अगर आपको हमारे वीडियो कुछ पादा हो रहा हो, अच्छा लग रहा हो, तो लाइक का बटन ज़रूर दबा देना और कमेंट भी कर देना, और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को, तो सब्सक्राइब भी कर लेना, और बेल आइकन भी क्लिक कर देना ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहा है, ओके फ्रेंट्स, तो अब तक हमारे वीडियो देखने के लिए थैंक्स, थैंक्स अलोट, धन्याबाद,